आप सबको जय मसीह की। आज पवित्र आत्मा के अवतरण पर्व के पश्चात बारहवां रविवार है और आज का जो विषय है वो है शुभ शुभ समाचार की सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि उसको किस प्रकार ग्रहण किया गया। तो आज का जो वचन है, आज का जो पैसेज है, जो बाइबल रीडिंग है, वो ऐसा कॉमन पैसेज है जो हम सब संडे स्कूल से लेकर अब तक हमने उसे बहुत बार सुना है, वो है बीज बोने वाले का दृष्टांत, जो लिया गया है मत्ती रचित सुसमाचार, उसका तेरह बाब एक से नौ आयत और अठारह से तेईस आयत तक। और ये जो दृष्टांत है, ये हमें बाकी दो और जो दो गॉस्पल है, सुसमाचार है, जो मार्क मरकुस और लूका का, उन दोनों में भी हमें ये मिलता है मरकुस चार में और लूका आठ में। और जो तीनों राइटर्स हैं, इन तीनों ने ना केवल इस दृष्टांत को अपने अपने सुसमाचार में लिखा है बल्कि साथ ही साथ इसका जो अर्थ है, जो बाद में यीशु मसीह ने अपने चेलों को बताया था, उसको भी उन्होंने इसमें इंक्लूड कर रखा है। और जो ये अर्थ है, वो इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि वो एक तो यीशु मसीह ने उसको खुद उसका अर्थ बताया दृष्टांत का, और साथ ही साथ जो उसके अंदर की जो आत्मिक सच्चाई थी उसके बारे में उसके यीशु मसीह के अर्थ समझाने के द्वारा हमें पता लगता है। और साथ ही साथ हमें उस, इस दृष्टांत को की व्याख्या करने में या उसको समझने का एक मार्गदर्शन हमें मिलता है। तो आज जो ये पैरेबल है, जो ये दृष्टांत है, जब हम इसे पढ़ते हैं तो हमें लगता है बहुत ही सिंपल, एक बहुत ही आसान, बगैर किसी उसके हम उसको समझ सकते हैं जब हम इसे पढ़ते हैं। और जब हम इसे पढ़ना शुरू करते हैं तो हम इमेजिन कर सकते हैं कि उस पहली शताब्दी में यीशु मसीह के समय में एक जो किसान था वो अपने खेतों की तरफ गया और उसके कंधे पर एक चमड़े का थैला होगा और उसके अंदर उसने बीज रखे थे। और जब वो अपने खेत पर पहुँचा तो उसने जो अपना बीज थे वो अपने खेत में उनको बिखेरना शुरू कर दिया। और वो उसने ये नहीं देखा कि कहाँ वो गिर रहे हैं, बस वो उनको अपने खेत में ज़्यादा से ज़्यादा वो ज़्यादा से ज़्यादा वो फेंकना चाहता होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा उसका उसको फल मिल सके, उसको उसकी खेती में उसको फ़ायदा हो सके। तो उसने जब हम इमेजिन ये भी कर सकते हैं कि उसने जब बीज डालने शुरू करे होंगे तो शायद बिल्कुल एक कोने से स्टार्ट कर दिया होगा, और जब उसने बीज फेंकने शुरू करे तो हम इस बात को समझ सकते हैं कि वो बीज कोई सारे उस उसके खेत में नहीं गिरे होंगे, कुछ वो रास्ता जो जो वहाँ पे रास्ता था उस पे गिरे, कुछ पत्थरों पे गिरे होंगे, कुछ झाड़ियों में गिरे होंगे, क्योंकि वो उनको इस तरह से फेंक रहा था कि उसका जो खेत का कोना कोने में बीज गिरे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उसको फसल मिल सके। तो जब ये उसने उनको इस तरह से उन्होंने उसने उसको फेंका, और जब यीशु मसीह ने इसका अर्थ अपने चेलों को, इसकी जो मतलब था इसका अपने चेलों को जो समझाया, तो उसने उनसे ये कहा कि तुम इस बात पे ध्यान करो कि कि जो बीज है वो अलग अलग जो ज़मीन पर वो गिरा तो उनके साथ उसको मिलने के बाद जो उसकी, उसका जो उसका जो फल था वो क्या था। तो जब वो जो बीज थे वो परमेश्वर के शब्दों को या हम, जो हमने यहाँ मिलता है कि जब अठारहवीं आयत में हम देखते हैं, अब तुम बीज बोने वाले दृष्टांत का अर्थ सुनो, जो कोई राज्य का वचन सुनकर नहीं समझता। तो जो राज्य का वचन या जो परमेश्वर के राज्य का जो वचन था उसके बारे में उसने उनको बोला कि उस पर ध्यान दो, क्योंकि जो बीज है वो परमेश्वर के राज्य के वचन को रिप्रेजेंट करता है और वो साथ ही साथ उद्घोषणा करता है कि जो यीशु मसीह ने, यीशु मसीह जो क्रूस पर अपनी जान देकर जो उद्धार हमारे लिए हासिल करेंगे उसकी उद्घोषणा का वो करता है। और जो फैले हुए जो उसने बीज जो बोने के लिए डाले थे वो उस, इस बात को रिप्रेजेंट करते हैं, इस बात को बताते हैं कि जो परमेश्वर के राज्य का वचन है वो उसकी, उसकी, उसका प्रचार हो। और वो ही यीशु मसीह वो चाहते हैं अपने चेलों से कि वो इस बात को समझे और इस बात को वो सीख सके। और जो अलग-अलग किस्म की जो ज़मीन के बारे में यहाँ पे हम वर्णन देखते हैं, मिट्टी के बारे में वर्णन देखते हैं, वो, वो उन लोगों के लिए है जो अलग-अलग जो लोग हैं जो परमेश्वर के वचन को सुनकर अलग-अलग प्रतिक्रिया करते हैं, जो अलग-अलग तरीके से उसको ग्रहण करते हैं या नहीं करते हैं। तो जो सबसे पहला चीज जो यहाँ पे हम देखते हैं इस दृष्टांत में जो यीशु मसीह बताते हैं, यीशु मसीह ने उस जो बताते हैं कि जो, जो राज, जो कोई राज्य का वचन सुनकर नहीं समझता, उसके मन में जो कुछ बोया गया था वह दुष्ट आकर छीन ले जाता है। यह वही है जो मार्ग के किनारे बोए गए थे, जो रास्ते पर गिरे थे, मार्ग के किनारे पर गिरे थे। तो वो लोग हैं या वो जन, उन, उन लोगों के बारे में यहाँ पे यीशु मसीह बात कर रहे हैं जो परमेश्वर के राज्य के वचन को सुनकर ना तो वो समझते हैं और ना उसको अपने मन में रखते हैं और उस, उनके अंदर जो बोया गया था उस पर वो ध्यान नहीं देते और दुष्ट आकर यानी शैतान आकर उनसे वो छीन कर ले जाता है और वो वैसी के वैसी रह जाते हैं। तो ये उन लोगों को रिप्रेजेंट करता है, उन लोगों के बारे में यहाँ पे यीशु मसीह बात कर रहे हैं जो यीशु मसीह को ग्रहण नहीं करते, जो उसके वचन को सुनते तो हैं लेकिन सुनकर अनसुना कर देते हैं। उन्होंने अपने हृदय को सख्त कर रखा है, वो नहीं चाहते कि उनके हृदय में परमेश्वर के वचन को बोया जाए। वो वचन को सुनते हैं, उस जो प्रीचर है, जो प्रचारक है, उसको अपोज करते हैं, उसको क्रिटिसाइज करते हैं, उसको, उसके बारे में उल्टा सीधा बोलते हैं या उसको कहते हैं कि इसने ये अच्छे से प्रचार नहीं करता या उसको करना नहीं आता, ये सब पे ज़्यादा उनका ध्यान रहता है। और साथ, लेकिन वो जो परमेश्वर जो वचन है, परमेश्वर जो सिखाना चाहता है, उन चीज़ों को वो ध्यान नहीं देते। और ऐसे लोग हर कलीसिया में हमको मिल सकते हैं, हर कलीसिया में ऐसे लोग होते हैं जिनका चर्च आने का इंटरेस्ट ये नहीं होता कि वो जाके परमेश्वर के वचन को सुने, जाके परमेश्वर के आराधना करे, वचन परमेश्वर के प्रभु भोज में सहभागी हो। उनका मेन इंटरेस्ट और दूसरी चीज, चर्च की दूसरी चीजों में होता है कि पास्टर कमेटी में क्या हो रहा है, कि चर्च का जो पैसा है वो किधर जा रहा है या उसको किस तरह से खर्च किया जा रहा है, या चर्च में जो बाकी दूसरे लोग हैं तो उन उन वो लोग कैसे अपने जीवन को जी रहे हैं या वो क्या कर रहे हैं। तो ऐसे लोगों का दिमाग उधर रहता है, चर्च में बैठे हुए भी होते हैं लेकिन उनके दिमाग में ये सब चीजें चलती रहती हैं और वो जो परमेश्वर का वचन है उस पर उनका दिमाग नहीं होता। वो सुन सुन रहे होते हैं लेकिन वो सुन के भी उसको सुन, अनसुना कर देते हैं, वो उनके हृदय तक नहीं पहुंचता और वो जकड़ जड़ नहीं पकड़ पाता। और फिर ये होता है कि शैतान तुरंत आकर उनसे वो छीन के ले जाता है, क्योंकि उसका निशाना ही ऐसे लोग होते हैं जिनका ध्यान परमेश्वर के वचन की तरफ नहीं होता। तो ये लोग जो होते हैं जो परमेश्वर के वचन पे ध्यान नहीं देते और उनके दूसरी चीजों पे उनका ज्यादा ध्यान होता है। फिर दूसरे जो दूसरी तरह की भूमि में जब यीशु मसीह बात करते हैं वो कहते हैं, और जो पथरीली भूमि पर बोया गया ये वह है जो वचन सुनकर तुरंत आनंद के साथ मान लेते हैं, पर अपने में जड़ न रखने के कारण वह थोड़ी ही दिन का है, और जब वचन के कारण क्लेश या उपद्रव होता है तो तुरंत ठोकर खाते हैं। तो ये वो लोग हैं जो परमेश्वर वचन को सुनते हैं और सुनकर एकदम से ग्रहण करते हैं, जोश से भर जाते हैं और एकदम से उनके अंदर उत्साह हो जाता है परमेश्वर को लेकर, परमेश्वर के वचन को लेकर, परमेश्वर की बातों को लेकर, और वो फिर ज्यादा से ज्यादा काम करना चाहते हैं परमेश्वर के लिए, ज्यादा से ज्यादा इन्वॉल्व वो चर्च में होते हैं और हर चीज में वो चाहते हैं कि हम किस तरह से परमेश्वर की सेवा करें या उसके वचन जो हमने सीखा है उसको किस तरह से अपने जीवन में लेके आए। लेकिन जब थोड़ा समय बीतता है और उनके ऊपर जब दुनियावी उस चीजों का प्रभाव होता है या उस वचन के कारण उनको उनको परेशानी उठानी पड़ती है, उनके ऊपर सताव आता है या कोई उनका मजाक उड़ाना शुरू करता है, तो वो धीरे-धीरे उस वचन को भूलने लगते हैं और उन चीज़ों पे उनका ज़्यादा दिमाग चला जाता है कि इसकी कि लोग मेरे बारे में क्या कह रहे हैं या लोग मेरे को इस वचन को के काम करने के लिए या चर्च में सेवा करने से मुझे इतनी परेशानियां हो रही हैं, मैं अपनी जॉब ठीक से नहीं कर पा रहा हूँ या अपने काम पे ध्यान नहीं दे पा रहा हूँ। तो वो सब चीज़ें जब होने लगती हैं तो वो धीरे-धीरे उनके अंदर से जो जो बीज बोया गया था और उसमें जो थोड़ा सा पौधा निकला था, जैसे कि हम इसमें पढ़ते हैं भूमि पर बोया गया तो वो थोड़ा उग आता है और उसके बाद वो धूप के कारण वह जल जाता है, जग, जड़ नहीं पकड़ पाता। तो सूरज यहाँ पे दो तरीके से काम करता है। अगर पौधा अच्छे से बोया गया तो सूरज के द्वारा ही उसको एनर्जी मिलती है और वो बढ़ता है, लेकिन जो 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 बीज ऐसी जगह पे गिरा जहाँ ज़्यादा गहरी भूमि नहीं थी और पथरीली थी और मिट, कम मिट्टी होने की वजह से वो जल्दी उगा और जब सूरज आता है तो वो मिट्टी गर्म होकर उसको वो सुखा देता है। इसी तरह से जब लोगों पे सताव आता है, प्रॉब्लम आती है और इस वचन के द्वारा, तो वो तो तुरंत उस जो वचन है उनके अंदर से वो चला जाता है। फिर तीसरा चीज हम देखते हैं, तीसरी बात जो यीशु मसीह कहते हैं, जो झाड़ियों में बोया गया ये वह वचन है जो वचन जो वचन को सुनता है पर इस संसार की चिंता और धन का धोखा वचन को दबाता है और वह फल नहीं लाता। तीसरे जो तीसरे जो जगह के बारे में यीशु मसीह बताते हैं, अगर हम उसको पढ़े तो वहां लिखा है कुछ बीज कुछ बीज झाड़ियों के में गिरे और झाड़ियों के में बढ़कर उन्हें दबा डाला। तो जो ऐसे लोग जो फिर से वही तरीके से कि उन्होंने वचन को सुना, ग्रहण करा जोश के साथ, जोश के साथ वो काम करने लगते हैं, लेकिन जब वो उनके ऊपर संसार की चिंताएं हावी होती हैं और संसार के बातें उनके ऊपर हावी होती हैं, अपनी जॉब को लेकर, अपने परिवार को लेकर या पैसे, रुपए पैसे को लेकर ज्यादा उनको चिंता होती है, तो जो जो उनका जो फल था, जो पौधा था, वो उसी उन्हीं चिंताओं में वो दब जाता है। तो जो पहली तीन चीजें हमने देखी, इसमें तीनों चीजों में हम देखते हैं कि जो शैतान है वो अपना कार्य कर रहा है। पहले वाले में वो, उन जो ऐसे लोग हैं जो सुन ही नहीं रहे, तो वो उनके लिए, उसके लिए आसान शिकार होते हैं और वो उनको तुरंत उनसे वचन छीन के ले जाता है। दूसरे जोश में तो आते हैं, लेकिन जब उन पे सताव आता है और आजमाइशें आती है शैतान के द्वारा, तो वो उस वचन, उनका जो वचन उनके अंदर बोया गया था वो खत्म हो जाता है। फिर तीसरे जो है वो वो भी वचन उनके अंदर आ, बोया जाता है, वो पौधा बनने लगता है, लेकिन संसार की जो परेशानी है, प्रॉब्लम्स है, जो शैतान उनके ऊपर हावी कर देता है और टेंशन जो शैतान उनके दिमागों में डाल देता है, नौकरी को लेकर, परिवार को लेकर, रुपया पैसा को लेकर, तो वो जो चिंताएं हैं वो उस पौधे को, जो परमेश्वर का वचन है, उसको दबा देती है और वो वो दबता चला जाता है और वो खत्म हो जाता है। तो हम तीनों जो अलग-अलग भूमियां थी उसमें हम तीनों में देखते हैं कि शैतान अपने कार्य को वो करता है। शैतान इतनी आसानी से हमें नहीं छोड़ता है, इतनी आसानी से परमेश्वर के वचन को हमारे अंदर नहीं समाने देता और वो उसको जल्द से जल्द हमसे दूर करना चाहता है। फिर जो चौथी जगह या चौथी जो मिट्टी के बारे में या चौथी जमीन के बारे में जो हमें यीशु मसीह बताते हैं वो है जो अच्छी भूमि में बोया गया वह वह है जो वचन को सुनकर समझता है और फल लाता है, कोई सौ गुना, कोई साठ गुना, कोई तीस गुना। तो यहाँ पे हम देखते हैं उन लोगों के बारे में यीशु मसीह कह रहे हैं जो वचन को ना केवल सुनते हैं बल्कि उसको अपने जीवन में ग्रहण करते हैं, उसके मुताबिक अपने जीवन को ढालते हैं, उसी के मुताबिक अपने जीवन के जीवन को उसी के राह पर चलाते हैं जो परमेश्वर चाहता है। और जो उन्होंने सीखा होता है वो कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा अपना जीवन जो है उसी सीख पर, उसी परमेश्वर के वचन पर लेकर चले। और जब वो ऐसा करते हैं तो वो उनका जो, उनके अंदर जो वचन बोया जाता है वो मजबूती से जड़ पकड़ता है। और जब वो जड़ पकड़ता है तो वो फल लाता है, कोई सौ गुना फल लाता है, कोई साठ गुना फल लाता है और कोई तीस गुना फल लाता है। तो जब जो लोग अपने परमेश्वर को अपने एक सामने रखकर परमेश्वर एक अपना जो सिंगल पॉइंट एजेंडा के साथ परमेश्वर के पीछे चलते हैं, तो वो उनके ऊपर शैतान भी अगर हमला करता है तो वो उससे भी वो कुछ नहीं कर पाता और वो उससे अपने आप को बचाते हैं परमेश्वर के सामर्थ्य के द्वारा, और परमेश्वर के वचन में वो और भी ज्यादा मजबूत होते चले जाते हैं और जो परमेश्वर चाहता है उनके जीवन से वो उसको वो पूरा करते हैं। तो हमने जो अभी यीशु मसीह ने जो हमें दृष्टांत बताया, ये जो हमने परमेश्वर यीशु मसीह ने जो दृष्टांत का अर्थ बताया, उसमें हम ये देखते हैं कि जो किसान है वो अपना जो उसके जो बीज है वो हम ये कह सकते हैं कि वो बेपरवाह होकर उसने अपने बीजों को वो बिखेर रहा था। उसने ये ध्यान नहीं दिया कि वो कोई पथरीली भूमि में गिर रहा है, कोई झाड़ी में गिर रहा है, कोई रास्ते पे गिर रहा है और कुछ उसके खेतों में भी गिर रहे हैं। लेकिन उसने ये नहीं सोचा कि सिर्फ खेतों में गिरे, उसने डाला क्योंकि वो चाहता था कि ज्यादा से ज्यादा उसको फसल मिले, ज्यादा से ज्यादा उसकी भूमि में उपज हो, तो ज्यादा से ज्यादा बीज वो अपनी जमीन पर डालना चाहता था। इसलिए उसने परवाह नहीं करी कि बीज और दूसरे जो थोड़े बीज है वो और कहाँ कहाँ गिर रहे हैं। इसी तरह से परमेश्वर भी जब अपने वचन को लोगों के में, लोगों के लिए वो भेजता है, जो राज्य का वचन जिसके बारे में यीशु मसीह बता रहे हैं, वो वचन सबके लिए है और बहुत आयत से है, और उसी वचन में हमारे लिए उद्धार भी है। तो ये परमेश्वर ये नहीं देखता कि जो मेरा वचन है वो कैसा व्यक्ति सुन रहा है, वो ये डिस्क्रिमिनेट नहीं करता कि वो जो व्यक्ति है वो जो सुन रहा है वो जो ध्यान नहीं दे रहा है, बस उसके कानों में जा रहा है लेकिन उसके मन में नहीं जा रहा, या जो व्यक्ति है जो मन में ग्रहण करता है थोड़े समय बाद वो फिर वापस अपनी दुनियावी जिंदगी में चले जाते हैं, या वो ऐसे डिस्क्रिमिनेट नहीं करता कि सिर्फ उस लोगों को पता लगे मेरा वचन जो, जो ध्यान देते हैं या जो ध्यान से सुन रहे हैं या जो उसको अपने जीवन में ग्रहण करते हैं। वो वचन सबके लिए एक समान परमेश्वर की तरफ से बांटा जाता है। लेकिन क्योंकि परमेश्वर ये चाहता है कि वचन हर किसी तक पहुंचे, हर कोई सुने, और वचन फिर जब अपना काम करता है या परमेश्वर जब अपना काम करता है तो जो पथरीली से पथरीली भूमि होती है वो भी नर्म होती चली जाती है। अगर हम यशायाह 55 और उसके 10 और 11 आयत में पढ़े तो वहां लिखा है, जिस प्रकार से वर्ष, वर्षा और हिम आकाश, हिम आकाश से गिरते हैं और वह ये यूं ही नहीं लौट जाते, वरन भूमि पर पकड़कर उपज उपजाते हैं, जिससे बोने वाले को बीज और खाने वाले को रोटी मिलती है, उसी प्रकार से मेरा वचन भी होगा जो मेरे मुख से निकलता है, वह व्यर्थ, व्यर्थ ठहर कर मेरे पास ना लौटेगा, परंतु जो मेरी इच्छा है उसे वह पूरा करेगा।
और जिस काम के लिए मैंने उसको भेजा है उसे वह सफल करेगा। तो परमेश्वर का वचन यहाँ पे परमेश्वर कह रहा है कि जो मेरे वचन है वो जो मेरे मुख से निकलता है वो कभी व्यर्थ नहीं ठहरेगा। तो हम ये ना सोचे कि जो लोग नहीं सुन रहे हैं या जो लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं तो उनके लिए वो जो वचन है वो व्यर्थ है। वो व्यर्थ नहीं है। परमेश्वर का वचन अपना काम करता है और समय आने पर वो उस व्यक्ति के दिल तक भी पहुंचेगा जो अभी नहीं सुन रहा है। तो परमेश्वर का वचन व्यर्थ नहीं जाता। जिस तरह से यशायाह कहता है, जिस तरह से जो पानी है, बारिश है और जो जो बर्फ है वो जब आसमान से गिरती है तो वो आकाश में वापस नहीं लौटती, बल्कि भूमि में उसको, भूमि को उपज बनाती है और साथ ही साथ जो बीज बोने वाला है उसका, उसके बीज और जो खान, खाने वाले को रोटी, दोनों चीजें वो देता है। उसी प्रकार से परमेश्वर का वचन भी व्यर्थ लौट कर नहीं जाता। वो उस, जो उसके, जिस काम के लिए उसको भेजा जाता है, जो परमेश्वर की इच्छा है, वो उसको पूरा कर कर और उस, उसको वो सफल करता है। तो हम भी अपने आप को ये ना सोचे कि अब तक हमने परमेश्वर के वचन को अगर हमने नहीं सुना है, नहीं ध्यान देते हैं, तो हमें परमेश्वर का वचन हमारे लिए व्यर्थ हो गया। ऐसा नहीं है। परमेश्वर का वचन धीरे धीरे करके अपने काम को करता है, धीरे धीरे वो भूमि को उपज बनाता है। अगर हम देखें कि अगर कोई पथरीली भूमि है, जो हार्ड भूमि है, उस पर अगर हम पानी डालते जाए, पानी डालते जाए, तो वो धीरे धीरे करके सॉफ्ट होने लगती है। इसी तरह से परमेश्वर का वचन जब एक के दिल पर गिरता है और उसको, उसके ऊपर बार बार उस पर चोट की जाती है, तो धीरे धीरे करके वो हृदय भी नरम हो जाता है और वो परमेश्वर के वचन को ग्रहण करने लगता है। क्योंकि परमेश्वर नहीं चाहता कि कोई भी नाश हो, कोई भी व्यक्ति को का परमेश्वर के राज्य से वो ना जा पाए। परमेश्वर चाहता है हर एक व्यक्ति का उद्धार हो, हर एक व्यक्ति को परमेश्वर का राज्य में जगह मिले। इसलिए परमेश्वर अपने वचन को बहुत आयत से संसार में बांटता है, बहुत आयत से वचन हमें मिलता है। और आज के समय में तो हम देखते हैं कि अगर हमारे जूम पे इतने सारे लिंक आते हैं कि अभी ये पादरी साहब का वचन है, इस समय इस चर्च में वचन दिया जाएगा, यहाँ पे बाइबल स्टडी है, या यूट्यूब पे और हमें लिंक आते हैं, व्हाट्सएप पे हमें लिंक आते हैं कि इस समय पे ये प्रचार करेंगे, ये प्रचार करेंगे, तो वचन बहुत आयत से इस समय हमें मिल रहा है। हम अगर चाहें तो हम अपने समय ज़्यादा से ज़्यादा वचन सुनने में हम लगा सकते हैं। तो वचन की कमी नहीं है, लेकिन वचन को ग्रहण करने वालों की कमी है। लेकिन परमेश्वर का वचन जो है वो व्यर्थ नहीं जाएगा और वो धीरे धीरे करके जिस काम के लिए उसको भेजा गया है उसको वो सफल करेगा। तो हम सब भी परमेश्वर से प्रार्थना करें कि हमारे, अगर हमारे हृदय नर्म नहीं है, हमारे हृदय अगर हार्ड है, सख्त है, हम परमेश्वर के वचन को ग्रहण नहीं कर रहे हैं, सुनते तो हैं लेकिन उसके मुताबिक नहीं चल रहे हैं, तो परमेश्वर से हम प्रार्थना करें कि हमारे हृदयों को नर्म करे, उनको हमें सही रास्ता बताए, हमें वचन को समझने में हमारे सम, हमारी समझ को आगे बढ़ाए, ताकि हम जो कुछ सुने उसको ना केवल सुनने वाले हो बल्कि उसको समझने वाले हो और अपने जीवन में ग्रहण करने वाले हो सके। आइए हम प्रार्थना करें।
हे सर्वशक्तिमान दयालु परमेश्वर, धन्यवाद करते हैं आज के दिन के लिए, धन्यवाद करते हैं परमेश्वर सारी आशीषों के लिए, और इस समय धन्यवाद करते हैं परमेश्वर आपके वचन के लिए जो हमारे जीवन में बोया जाता है परमेश्वर। हम धन्यवाद करते हैं कि आपने कहा है कि आपका वचन बहुत आयत से दिया जाएगा और वो व्यर्थ नहीं लौटेगा परमेश्वर। तो हम सबको भी परमेश्वर ये मन दीजिए कि समझ दीजिए परमेश्वर, हम उस अपने हृदयों को नर्म करें, आपके वचन को अपने जीवन में ग्रहण करें और उसके मुताबिक अपने जीवन में चल सके। इस समय मैं हर एक जन के लिए धन्यवाद करता हूँ परमेश्वर, सारी आशीषों के लिए धन्यवाद करता हूँ और प्रार्थना करता हूँ परमेश्वर आपका अनुग्रह हम पर इसी प्रकार से बना रहे। ये प्रार्थना आपके प्यारे बेटे खुदा यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।